नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे Cipla Limited के बारे में। पिछले कुछ दिनों से Cipla काउंटर में अच्छी खासी हलचल देखने को मिली हुई है, तो इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। हम डिस्कस करेंगे अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो Cipla से आप पैसा कैसे कमा सकते हो, इसका बाय का प्राइस क्या है, टारगेट क्या है और स्टॉप लॉस के लेवल्स क्या है, इसके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे। और आने वाले दिनों में Cipla के कुछ न्यूज़ आने वाले हैं, रिजल्ट आने वाले हैं, तो इस रिजल्ट का इफेक्ट स्टॉक के ऊपर कैसे देखने को मिलेगा उसके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। यहाँ पे देखिए मैंने लिख के रखा हुआ है Cipla के लेवल्स। देखिए 13 मार्च को Cipla ने लो बनाया 1355 का, और उसके बाद देखिए Cipla में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली। 13 मार्च में देखिए इसने लो बनाया 1355 का। उस एक मिनट में कलर चेंज कर लो इसका, बने रहिए मेरे साथ। उसके बाद 27 अप्रैल को इसने हाई बनाया 632 का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली स्टॉक के प्राइस में। लेकिन उसके बाद देखिए स्टॉक का प्राइस ऑलमोस्ट एक फ्लैट के हिसाब से ट्रेड करता रहा। क्या फ्लैट के हिसाब से ट्रेड करता रहा, चलिए इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे फिर 22 जून को इसने हाई बनाया 692 का, फिर से देखिए 17 जुलाई को हाई बनाया 696 का। आज देखिए 30 जुलाई को क्लोजिंग दी हुई है 698 पे। तो अगर यहाँ पे मैं लाइन ड्रॉ करूँ, तीनों के तीनों लाइन को ये क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है, जो कि आपका 695 से 600 700 के आसपास आ रहा है। तो देखिए ये लाइन को ये क्रॉस करके कोशिश कर कोशिश करिए क्रॉस करके ऊपर जाने के लिए, लेकिन अभी तक सक्षम नहीं हुई है, इसको इतना मोमेंटम नहीं मिल रहा है, ठीक है। और देखिए बॉटम पोर्शन में अगर आप देखोगे, बॉटम पोर्शन में इसने लो बना हुआ है 660 के आसपास, इसको अच्छा खासा सपोर्ट मिल रहा है पिछले कुछ दिनों से। लेकिन अगर ये 660 का लेवल क्रॉस करता है तो इस लेवल को अगर ये तोड़ के नीचे जाता है तो 640 का जो लेवल है यहाँ पे, इसको तब यहाँ पे अच्छा खासा सपोर्ट फिर से मिलेगा। तो चलिए इस लेवल को हम लिख लेते हैं। देखिए लोअर लेवल पे इसको सपोर्ट मिल रहा है।
ड्राइंग क्लियर करके मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ तो हमारे लिए इजी रहेगा दोस्तों। लोअर लेवल लोअर लेवल में देखिए इसको सपोर्ट मिल रहा है, फर्स्ट सपोर्ट जो इसको मिल रहा है वो मिल रहा है 660 के आसपास, और अगर नीचे जाता है तो फिर आप इसको सपोर्ट मिलेगा 640 के आसपास। रेजिस्टेंस की बात कर लेते हैं। रेजिस्टेंस इसका बना हुआ है 695 से लेके 700 के आसपास इसका रेजिस्टेंस बना हुआ है। जैसे मैंने बताया कुछ पिछले कुछ कैंडल इसको क्रॉस करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये उसमें सक्षम नहीं हो पा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं लाइन ड्रॉ कर दूँ तो आपको क्लियर आइडिया रहेगा। ये देखिए अपर लेवल पे ये लाइन बनी हुई है, लोअर लेवल पे देखिए सिक्स सिक्स सिक्सटी सिक्सटी के आसपास यहाँ पे देखिए सपोर्ट बना हुआ है, और उसके नीचे आता है तो यहाँ पे देखिए 640 के आसपास इसको फिर से सपोर्ट बना हुआ है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ देखिए ये वाली जो लाइन है ये मैक्सिमम कैंडल्स को मिडिल पोर्शन में क्रॉस करके निकल रहा है, और ये उसी लेवल को है जो 27 अप्रैल को 632 को इसने क्रॉस करके ऊपर आया हुआ था। तो चलिए मैं चार्ट को एनलार्ज करता हूँ, इसके हमें आइडिया आएगा। और देखिए न्यूज़ क्या है, एट्थ ऑफ अगस्त में लिख लेता हूँ, एट अगस्त को Cipla का क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला है, Q1 के रिजल्ट आने वाले हैं, Q1 के रिजल्ट आने वाले हैं जो कि बहुत ही अच्छे आने के बहुत आसार है। एनालिस्ट का कहना है कि Cipla का Q1 का रिजल्ट बहुत ज़बरदस्त आ सकता है, इसीलिए आप अभी देखिए, अभी से लेके अभी देखिए 30 जुलाई है, 30 जुलाई से 30 जुलाई से आप फर्स्ट ऑफ अगस्त ले लो, ठीक है, 30 जुलाई से आप ले लो एट्थ ऑफ अगस्त। अब तक देखिए स्टॉक के प्राइस में अच्छा खासा उछाल देखने को मिलेगा, क्योंकि एनालिस्ट का कहना है Cipla का रिजल्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो उस हिसाब से आपको क्या करना रहेगा, देखिए हम क्लियरली यहाँ पे बात करके अपर नीचे लेवल पे सपोर्ट बना हुआ है 660 से लेके 640 के आसपास। 660 पे जब पहला सपोर्ट बना हुआ है, 640 पे दूसरा सपोर्ट बना हुआ है। सिमिलरली रेजिस्टेंस बना हुआ है 695 से लेके 700 के आसपास। तो हमारा मानना ये है आप इस रेंज पे खरीद सकते हो। देखिए चलिए मैं आपको लिख के यहाँ पे दिखा देता हूँ। इससे पहले हम इसका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी एक बार देख लेते हैं कोई भी डिसीजन लेने से पहले। तो देखिए हम यहाँ पे आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लिख लिए हैं। देखिए फाइव डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है six seventy four, ten day का आ रहा है six sixty eight, twenty day का आ रहा है 659 और 50 डे का आ रहा है 636। तो इसी के बेसिस पे हमको बाय इनिशिएट करना रहेगा। जब तक स्टॉक फाइव डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर है तो इसी के आसपास फाइव डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज इसी के आसपास हमें बाय इनिशिएट करना रहेगा। तो बाय इनिशिएट कीजिए फाइव डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है 674 के आसपास। स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है? 20 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 659 आ रहा है, जो हम बताएं यहाँ पे देखिए अच्छा खासा इसका सपोर्ट में मिल रहा है 660 के आसपास, तो इसी के आसपास आपको स्टॉप लॉस लगाना रहेगा। तो स्टॉप लॉस के लिए यहाँ पे भी चलिए मैं लिख लेता हूँ। तो ये देखिए हमें आइडिया आएगा कहाँ पे बाय करना है, कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है। तो चलिए इसी के साथ मैं इसको विजिबल करके आपको दिखाता हूँ। ये नंबर्स एक बार लिख लेता हूँ मैं स्क्रीन पे। देखिए स्क्रीन के मैंने नंबर लिख लें। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो, यहाँ पे लिखा है अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो बाय अबव 680, जब तक कि 5 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 674 के ऊपर अपने आप को सस्टेन करती है तो बाय कीजिए। 680 के अबव आप इसको टारगेट बाय कर सकते हैं। टारगेट रहेगा आपका 720। देखिए मैं बार बार बोल रहा हूँ Q1 के रिजल्ट आने वाले हैं, तो उस हिसाब से स्टॉक के प्राइस में अच्छी खासी बढ़ोतरी आने वाली है आने वाले हफ्ते में, आने वाले एक वीक के अंदर। यहाँ पे मैं टाइम लाइन में लिख लेता हूँ 1 वीक करके। और स्टॉप लॉस लगाइए 655 पे, इसलिए हम 655 बोल रहे हैं कि देखिए जो 50 डे का जो एक्सपोनेंशियल मूविंग 20 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो आ रहा है आपका 659, तो इसी के आसपास स्टॉप लॉस लगाइए। और हम अगर चार्ट से भी जो देखें इसको अच्छा खासा फर्स्ट लेवल सपोर्ट मिल रहा है 660 के आसपास। तो ये नंबर्स पे आप ध्यान रख के अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो आप इस काउंटर पे पैसा लगा सकते हो, ये नंबर्स को ध्यान में रखें। बोल रहा हूँ फर्स्ट एट्थ ऑफ अगस्त को इसका रिजल्ट आने वाला है। रिजल्ट अच्छा खासा परफॉर्म करेगा। एनालिस्ट का ये मानना है कि Cipla अच्छा ही परफॉर्म करने वाला है, तो उस हिसाब से आप इस नंबर्स को ध्यान में रखो और नंबर्स को रख के आप स्टॉक पे ट्रेड कर, कर सकते हो। इसके साथ चलते हैं और देखते हैं एनएसई पे आज देखते हैं Cipla ने कैसा परफॉर्म किया। ओपन हुआ देखिए 681.20 पर हाई गया 698 तक, लो गया 681 तक, क्लोज हुआ 686.70 पे 0.8% के साथ आज ये ऊपर बंद हुआ। फेस वैल्यू देखिए दो रुपए का ट्रेडेड वॉल्यूम के शेयर हम डिटेल में बात करेंगे। 52 वीक हाई 698, देखिए ये बात बहुत बड़ी बात है। आज ही देखिए इसने अपना 52 वीक हाई को क्रॉस किया है या टच किया है, ठीक है। क्वांटिटी डिलीवरेबल क्वांटिटी अगर आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, क्वांटिटी ट्रेडेड 71,71,000 के शेयर आज ट्रेड किए गए, जिसमें से 17,32,000 शेयर को डिलीवरी किया गया। डिलीवरी परसेंटेज देखिए 24.15% है। और एक चीज हाईलाइट करना चाहता हूँ, आप धीरे धीरे देख सकते हो जो नंबर इसके वॉल्यूम से वो डेली बेसिस पे देखिए धीरे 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 ऊपर बढ़ते जा रहे हैं पिछले कुछ दिनों से। देखिए 44 था 27 जुलाई को, 45 हुआ 29 जुलाई को, 72 लाख के शेयर ट्रेड किए गए और आज देखिए 71 लाख के ट्रेड किए गए। तो यहाँ पे अगर देखोगे ऑलमोस्ट 100% का जंप है, क्योंकि इसका रिजल्ट आने वाला है। इसी के चलते काउंटर में अच्छी खासी एक्टिवनेस देखने को मिल रही है। आप इस पे भी ध्यान दे सकते हैं। यहाँ पे देखिए रिजल्ट आने वाले हैं सेवेंथ अगस्त 2020 को फाइनेंशियल रिजल्ट आने वाले हैं। तो इसी के चलते स्टॉक के प्राइस में अच्छी खासी एक्टिविटी देखने को मिल रहा है। इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करना चाहता हूँ। आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।